हेलो सुरेंट्स जैसा हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था प्रॉपर्टीज ऑफ चार्जेज और वो कौन-कौनसी प्रॉपर्टीज थी एडिटिविटी ऑफ चार्जेज गंजर्वेशन ऑफ चार्जेज एड कॉंटाइजेशन ऑफ चार्ज आज हम देखते हैं वट इस कूलम्स लोह तो को समझने से पहले हम समझ ये ये बात देख लें कि आखिर ये लॉग क्या बताता है यह लोः क्लेटिटिव स्टेट्मेंट का क्या मतलब है क्या क्वांटिफाइज करता है यह यह बताने के लिए कि वाट इस दर्फ फोर्स अफ अट्रेक्शन और वट इ हमारे पास में जो charges है उसके बीच में लगने वाला force वो कितना होगा तो यह जो law है यह actually quantitative statement दिया था कूलम ने की what will be the force of attraction और repulsion between the two charges ओके तो यह फर्स्ट फिंग आपको याद रखनी है क्या बताता है यह क्वान्टिटेटिव स्टेट्मेंट वह यह है कि कोई भी दो चार्जेस होंगे they are supposed to be point charges अब point charges क्या है वो हम समझते हैं तो assumption क्या था charges कैसे होंगे charges कि point charges होनी चाहिए यह कोई first time हम नहीं पढ़ रहे इससे पहले newton ने अपने जो लॉड दिया था उसमें यह का था कि the object should be point sized उसी तरीके से point charges से मतलब है कि when the size the linear size of a charge linear size का मतलब है इसका radius तो वैं दो लीनियर size of a charge is very very less very very less as compared to the distance of separation as compared to distance of separation इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि अगर मेरे पास में दो charges दो charges के बीच की force find out कर रहा हूं है अगर यह charges like charges हुए तो इनके बीच में rebulsion होगा अगर यह charges unlike charges हुए तो इनके बीच में attraction होगा यह हम जानते हैं तो यह जो दो charges हैं इनके बीच की जो distance है let us suppose यह आर है तो यह जो दो charges है इनकी diameter यह इनकी radius negligible होनी चीए याने बहुत कम होनी चीए with respect to the distance ऐसे charges को हम क्या कहेंगे point charges कहेंगे बहुत simple है meaning point याने एक बिन्दू जासा है very small as compared to the distance of separation between these two charges तो यह बात याद रहेगी what do you mean by point charges point charges are the charges in which the linear size is very small as compared to the distance of separation between them okay so we can note down the point charges are the charges which is where the linear size the linear size is negligible यह ब्रैकेट में लिखूम है very small as compared to distance of separation between the charges याने दो charges है उनके बीच में यह जो distance है यह बहुत जादा है as compared to its radius तो ऐसे charges को हम क्या कहेंगे point charges कहेंगे चलो यह assumption हमको समझ आ गया है इसी assumption के उपर कूलम ने कुछ experiments कि बेंगे उसके लिए उसने जो device use करी वो था torsion balance torsion balance torsion balance torsion balance torsion balance एक ऐसा balance है एक ऐसा instrument है that is used to find out the force between the two bodies यही आगे जाकर के Cavendish ने use किया था for finding out the experimental value of the force between two bodies वो universal law of gravitation को उसने establish किया था चलो वो हमारा topic नहीं है हम Coulombs law पर आ जाते हैं तो Coulombs ने क्या किया उसने एक torsion balance लिया और torsion balance को use करते वे उसने यह law establish किया अब वो law क्या है वो हम लोग पढ़ते हैं तो क्या यार रखना है उस device का नाम क्या है torsion balance torsion balance है इसका brief idea में आपको दे दूँआ कैसे किया बता दूँआ उससे पहले हम law समझ लेते हैं कि law क्या है तो क्यों पॉइंट पॉइंट चार्ज लेट से वन पॉइंट चार्ज इस क्यूवन एंडर पॉइंट चार्ज और इनके बीच में जो डिस्टेंस है इनके सेंटर से सेंटर तर लेटर से इस है तो पॉइंट ने यह बताया थू सेरीज ओफ एक्स्परिमेंट्स बहुत सरे टू मेगनीड ओफ दू चार्जेज यह जो दोनुट चार्जेज है इनका मेगनीड door टेयरेकल बॉपोर्चनल है इनके सेंटर सेंट यह बताया हूब यह था कि इस force is also inversely proportional to square of the distance between these two charges यह तो थोड़ा सुना-सुना सा लग रहा ना Newton law जो था वो भी कुछ इसी तरीके से था Newton का क्या law था F is proportional to M1 M2 upon R square यह proportionality को साइन को आमने बाद में जी बोला था जो यूनिवर्सल gravitational constant है जिसकी value थी 6.67 into 10 to the power minus 11 यह आप लोगों ने पिछली classes में पढ़ा वाए तो जी इंटू M1 M2 upon R square इसी lines पर उसने same यह find out किया कि this force of यहां यह force खाली attraction जा था और यहां कैसा है this force of attraction or repulsion depending upon the kind of charges अगर like charges है तो repulsion होगा unlike charges है तो attraction होगा ठीक है तो उसने बताया है कि जो force है वो proportional है the magnitude of the product of two charges and inversely proportional है square of the distance between them तो मैं इसको अगर इस तरीकी से बात करूं कि f is proportional to q1 q2 का magnitude divided by r square तो इन दोनों को मैंने club करके लिख दिया तो अब यह इस proportionality के sign को अगर मैं हटाता हूं तो मुझे आपको यह आपको बताएं कि मुझे कुछ constant से replace करना होगा so f is given by some constant k let us say this k is a coulombs constant क्योंकि coulomb ने दिया है तो let us say this k यह जैसे universal gravitational constant था उसी तरीके से let us say this constant is a coulombs constant so f is equal to k times of q1 q2 का magnitude divided by r square okay तो यह force जो है यह बताया था coulomb ने अब इसको हम डिफाइन कर लें तो as given by coulomb the force of attraction or repulsion between between two point charges is directly proportional directly proportional to magnitude of product of the charges and and inversely proportional inversely proportional to square of the distance square of the distance of separation between the charges basically simple law है जैसा हमने Newton's gravitational law पढ़ाता है वैसा ही लो है कि the force of attraction or repulsion between any two point charges is directly proportional to the magnitude of the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them and this K is known as coulombs constant यहां तक हमको समझा गया है तो मैं इसको रप कर देता हूं आगे बढ़ते हूं यह पता करते हैं कि आखर उसने find out कैसे किया था कैसे उसने पता किया कि कूलम्स law जो है establish हो या कैसे experiment के अंदर उसने find out किया ओके तो देखते हैं तो बेसिकली उसने क्या किया एक इंस्टूमेंट लिया टॉर्शन बैलेंस आप यह समझके चलिए कि उसने जो बैलेंस लिया था उसके अंदर उसने add जो है वो निकाल दी सारी यानि वो vacuum हो गया तो यह जो दो चार्जे उसने लिये यह दोनों चार्जे टॉर्शन बैलेंस के अंदर vacuum के अंदर लिये यह बात समझा गई तो इनके बीच में कुछ भी नहीं है एर भी नहीं है यह बात clear है ओके फिर क्या किया उसने एक important चीज जो आपको ऐसा लग रहा होगा कि उसने charge को firstly measure कर लिया होगा charge को measure करने के बाद में बहुत सार experiment लियोंगे उसके बाद में पता चल गया होगा कि जो product है उसके proportional हो रहा है और inversely proportional है square of the distance नहीं ऐसा नहीं होगा तो फिर क्या किया तो उसने without calculating the actual charge find out कर लिया था यह amazing चीज है ना तो कैसे किया उसने वो हम देखते हैं तो देखो सबसे पहले उसने एक दो charges ले लिये यह charges कैसे लिये उसने कोई भी जो हमने charging method लिया था उन charging method से कोई भी दो charges उसने ले लिये okay फिर उसने क्या किया इस एक charge को एक uncharged body से q1 को एक दूसरी uncharged body से सबसे पहले यहां से इसने इन दोनों के बीच में force find out कर लिया कोंकि force को किसकी help से find out कर सकते हैं torsion balance की help से हम लोग find out कर सकते हैं कि torsion balance क्या है torsion का मतलब होता है उसमें कितना torque लग रहा एक thread के अंदर उसकी help से find out किया था वो detail में जाने की जुरूती है suppose करो इसके अंदर जो force आया था वो आया उसके पास में 10 newtons let us say first वाली condition में उनके बीच की distance उसको पता है charges क्या है यह नहीं पता ठीक है अब उसके पास में जो भी force आया 10 newtons charges की value find out नहीं करी उसने 10 newtons उसके पास में force आया अब उसने क्या किया by conduction एक दूसरा charge लिया uncharged uncharged bodily जो इसके बराबर ही इसका radius और सब चीजे इससे मैच कर रहा है इसी तरीके से q2 से एक दूसरी bodily और यह भी जो है इसके बराबर ही इसकी radius है हर एक चीज है now what he did was यह भी uncharged है अब उसने by conduction इसको इससे touch किया तो जब ऐसा होता है हमें हमने यह देख चुके हैं कि जब भी दो bodies को आप touch करोगे तो charges जो है shift हो जाते हैं दूसरे उपर और वह कैसे होते हैं मेरी पुरानी slides में आप जाके देख सकते हैं anyway तो यह phenomenon होता रहता है यहां से charge यहां पर जाते रहेंगे अगर यहां पर चार क्यों अपाउन टू यह अंचार्ज थी इस पर जीरो था जीरो मतलब neutral body थी हम यह भी हम देख चुक है तो जब क्यों को इसने इस बाड़ी से फस्ट केस कितना था और सकर्ड वाले केस में इसके पास ना आएगा अब ग्यूट वाइटNew two यह इन दोनुका प्रडस के प्रपोश्लून था ना तो इन दोनुके प्रडस्ट क्यों टू सेम है और वाईड़ीड़ा इसका आंसर कितना है या 10 by 4 Newton तो F2 कितना है उसके पास में 10 by 4 Newton आया 10 by 4 Newton आया और उसके ये ये भी याद रखना है कि इनके बीच की distance से उसने कोई छिड़ छड़ नहीं करी है ये जो distance है ये अभी भी आ रहा है यहाँ पर भी आ रहा है यहाँ पर पर फोर्स कितना आगे 10 by 4 जिससे ये उसे मालूम पड़ा कि इन दोनों के product के proportional होना चाहिए ये बात समझ आ लिए तो कैसे उसने यहाँ पर बता किया कि F शुड़ भी proportional to Q1 Q2 और ये कोई एक बार नहीं किया इसके आगे और इसको दूसरे से touch किया एक अंचार से तो ये कितना हो जाएगा Q1 upon 4 इसको भी touch किया तो ये कितना हो गया Q2 upon 4 अब जो force find out किया इनके बीच में तो वो कितना हो जाएगा 4 into force या 16 तो F3 कितना है उसका 10 4 into 4 divided by 16 Newton तो ये establish हो गया कि जो force है वो उनके product के magnitude पर डिपेंड करना है समझा गया तो उसे charge calculate करने की ज़रूत नहीं पढ़ी उसे charge calculate करने की ज़रूत नहीं पढ़ी कि ये charge कितना है ये charge कितना है उसके बाद में experiment करूँ उसने basically कोई भी 2 charge body ले ली उसके बाद में कंडक्शन के help से उसने force को relate किया force को relate होने से ये मालूप पढ़िया कि जो force है that is proportional to the product of the two charges समझा आया ओके इसे तरीके से जब उसने distance को बढ़ाया distance को increase किया तो उसने ये relation देखा कि ये जो force है जैसे ये distance बढ़ता जा रहा है force कम होते जा रहा है और किस speed से कम हो रहा है इस speed से कम हो रहा है कि force मेरा inverse square relationship में आ रहा है कैसे कम हो रहा है force ज़्यादा तेजी से कम हो रहा है याने अगर उसने एक experiment में Q1, Q2 लिया और इनके बीच distance रखी 10th और अगले वाले में इनके बीच में distance रख दी 20 याने इसकी double कर दी और charges को same रखा अभी conduction नहीं किया है तो find out क्या किया है कि यहाँ जो F1 आ रहा था यहाँ जो force आ रहा था और यह जो force आ रहा था इनके बीच में जो जो find out करने पर जो relation आया वो यह था यहाँ पर क्या है 10 का मतलब 20 का मतलब 2R 2R याने F2 is equal to 1 upon 4R square तो कितने times कम हो गया F1 का 1 by 4 हो गया था F2 is equal to 1 by 4 of F1 याने square distance के साथ कम हो रहा और कैसे कम हो रहा है square of the distance के साथ में कम हो रहा है तो यह एक छोटा सा experiment किया था Coulomb ने तो अब हम यह देख लेते हैं कि Coulomb's law आपको बिल्कुल तर अच्छे से समझ आ गया कैसे उसने find out किया यह भी हमको समझ आ गया अब हम देख लेते हैं Coulomb's law for the vector notation of the Coulomb's law क्योंवेक्टर क्योंकि force किया है एक vector quantity है तो हम उसका vector notation देख लेते हैं अच्छा एक बात आपको याद रखी है कि Coulomb को 1 Coulomb क्या होता है इससे पहले कि हम वो vector notation देखें आपको मैं बताना चाहूँगा कि अभी find out कर लिया गया कि force is equal to k times of q1 q2 upon r square जहां k क्या है k एक constant है k constant है जो कि Coulomb's constant कहा गया यह जो k है यह actually depend करता है medium पे याने vacuum में इन दोनों bodies के बीच में जो force होगा वो different होगा as compared to जब यह कोई medium में हो याने कि water suppose किया यह कि water के बीच में दो charges पड़े q1 और q2 यह water के बीच में तो यहाँ पर यह जो force आया f water यह free space याने vacuum free space को उन क्या कहते है vacuum तो उस vacuum से different था इसका मतलब यह जो k है coulombs constant k है यह किस पर depend कर रहा है यह depend करता है medium पे anyway for vacuum vacuum से क्या मतलब है vacuum से मतलब है free space जहां कुछ ना हो ठीक है तो for free space the value of k is equal to 9 into 10 to the power 9 अब units find out करनी है तो units में अब इदर आ जाओ f की unit क्या है f की unit है newton q1 और q2 की unit क्या है दोनों की coulomb है तो coulomb square तो न्यूंट की और q2 की unit क्या है एसा ही unit होती है मीटर तो मीटर स्क्वेर तो newton meter square divided by coulomb square तो k की unit क्या है newton मीटर स्क्वेर coulomb raised to minus 2 per square coulomb ठीक है यह समझ आगे आपको तो यह k की value कब आती है यह k की value आती है जब हमारे पास में क्या हो vacuum हो याने different different mediums के लिए the value of k will also change understood k की value अलग-अलग change हो जाती है तो for vacuum यह जो k find out किया था यह value कहां से आई k की जो value है mathematical value वो given by 4 pi epsilon not अब यह epsilon not क्या चीज़ है इसके लिए मैं एक अलग से lecture लोगा आपका इसको कहते क्या है इसको कहते है permittivity क्या कहते है तो मेरे next video में आप यह find out करना permittivity से क्या मतलब है अभी फिलहाल आप यह समझ लीजिए कि यह जो permittivity है यह एक property है medium की किसकी property है यह property है किसी भी medium की क्योंकि medium के साथ में force change होता जा रहा है तो क्या change नहीं हो रहा था आपने charges को same charges को same दूरी पे different different mediums में रखा तो देखा force change हो गया इसका मतलब यह दोनों charges तो वह लिए थे यह distance भी दोनों के बीच में same रखी थी तो फिर force क्यों change हो रहा है क्योंकि k की value change हो रही है k की value कितनी है k की value है k की value होती है 1 upon 4 pi epsilon epsilon is known as permittivity यह epsilon का मतलब क्या है epsilon is known as permittivity यह दो लिख देता हूँ epsilon is what permittivity यह permittivity किसके साथ change होती है medium के साथ में different different medium की different different permittivity होती है different permittivity होने के कारण यह जो k की value है यह भी change होती जाती है जब हम vacuum की बात करते है यानि free space की बात कर रहे है तो k जो है उसकी value आती है 9 into 10 to the power 9 तो उस case में vacuum को बताने के लिए मैं यह जो epsilon है कैसे pronounce करते इसको epsilon कई लोग इसको epsilon भी बोलते है you can pronounce in that way अगर आपको epsilon बोलना है क्योंकि मैं इसको epsilon बोलता हूँ अगर आपको epsilon बोलना है that is also correct basically क्या है यह यह एक permittivity है permittivity क्या है एक property है medium की जिसके कारण force change हो रहा है इसके उपर मैं एक different आपको वीडियो में जो अगला वीडियो होगा उसमें जाके आप इसको find out कर सकते हैं कि क्या चीज़ है ओके, come back तो हमने यह दिखा कि जो coulombs law था given by k into q1 q2 upon r square जहां k coulombs constant है जो free space के लिए value होते है 9 into 10 to the power 9 यह value याद रखनी है क्योंकि important value है कि vacuum के अंदर इसकी value कितनी है 9 into 10 to the power 9 अच्छा 9 into 10 to the power 9 कहा सही इस सही यह क्या है epsilon 0 0 का मतलब क्या है in free space epsilon क्या है permittivity permittivity in free space is known as epsilon 0 so what is the value of epsilon 0 the permittivity permittivity for free space is equal to 8.85 into 10 to the power minus 12 कितनी है इसकी value 8.85 into 10 to the power minus 12 अब आपकी इसको unit find out करना है जैसे मैंने यहां find out किया था तो k की जो भी unit है k की unit क्या थी newton meter square per coulomb square तो epsilon की value क्या होगी 1 upon k की unit 1 upon k की unit का मतलब क्या है कि मैं यहां क्या कर दू newton minus 1 meter square की जाएगे क्या हो जाएगा meter raise to power minus 2 और coulomb का क्या हो जाएगा coulomb square यह बात समझ आ रही क्या otherwise यहां से आप find out को epsilon उदर ले जाओ force इदर लिया हो तो मेरे पास में यह हो गया coulomb square ठीक है coulomb square upon meter square और यह force भी इदर लाएगे कोईकि epsilon इदर जाएगा तो मेरे पास में newton minus 1 तो यह value कितनी है इसकी 8.85 into 10 to the power minus 12 यह किसकी value है permittivity है free space की तो water की क्या permittivity है दूसरी क्या है तो यह हमारा topic हम लेंगे absolute permittivity and relative permittivity वहां मैं आपको explain करते हूँगा अभी मेरा basically हमें coulomb's law पी चलते हैं और coulomb's law और उसका vector notation हम लोग find out करते हैं और साथ में यह भी पता करते हैं कि one coulomb होता क्या तो अगर मुझे one coulomb को define करना हो तो मेरे पास में value है f equals to अब मैं k की जगे हर जगे क्या लिखूँगा one upon four pi तो मैं यह लिख रहा हूँ k is equal to one upon four pi अगर vacuum में है तो one upon four pi epsilon naught into q1 q2 का magnitude divided by r square यह क्या है आपका यह है आपका coulomb's law अल्राइट अब मुझे one coulomb को define करना है one coulomb को लेने के लिए let us say q1 is equal to one coulomb and q2 is equal to one coulomb दोनों की value one है और r की value मैंने लिए है one meter तो जब मैं r की value इसपे substitute करूँ q1 q2 दोनों किसके equal है one तो one into one हो गया one r की value मैंने one meter लिए और यह पूरी जो value है यह कितनी है यहां मैंने find out की भी है it is equal to what it is equal to nine into ten to the power nine तो मैं यहां find out करूँ f is equal to nine into ten to the power nine जो इसकी value है q1 q2 की value क्या होगी one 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 divided by one square is one तो मेरे पास में force की value में इतनी होगी this much newton nine into ten to the power nine newton तो अब मैं इससे one coulomb को define कर सकता हूँ one coulomb क्या है one coulomb is the force that will be acting between two similar charges of same one coulomb when they are separated by a distance of one meter and the value of the force comes out to be nine into ten to the power nine newton समझाए आपको तो one coulomb कौन सा चार्ज है one coulomb चार्ज कब लगेगा तब लगेगा जब कोई दो one coulomb के charges one meter की distance पर हो और उनके बीच में force लग रहा हो repulsion होगा कोई same charges है nine into ten to the power nine newton तो आप define कर लें one coulomb को what is one coulomb so you can write down one coulomb is defined as the charge on a body when it is separated by a distance of one meter from a same charge and experience a force of nine into ten to the power nine newton in vacuum so what is one coulomb one coulomb is defined as the charge acting between these two bodies यह अगर one coulomb है तो कब होँगी जब इनके बीच में force कितना लग रहा हो nine into ten to the power nine newton लग रहा हो और कैसा होगी है एक वैक्यूम में हो free space vacuum या free space यह बात समझ आगे सबको अब हम इसका वैक्टर नोटेशन देखते हैं और रब कर दूँ मैं यहां तक समझ आ गया ओके तो वैक्टर नोटेशन ओफ कूलंब्स लॉग क्या फाइंड आट कर रहे हम वैक्टर फॉर्म किसकी वैक्टर फॉर्म कूलंब्स लॉग की वैक्टर फॉर्म फाइंड आट कर रहे हैं उसका कारण यह है कि जो force होता है वो एक वैक्टर quantity है तो इसको फाइंड आट करने के लिए let us assume that we are having two charges q1 and q2 and that position vectors अब यह वैक्टर आ गया तो मुझे position vector बताना पड़ेगा position vector क्या होता है जो position बताता है किसी भी point object की with respect to a fixed point समझाया तो let us say अमारे पास में जो observation point है वो हमारा fixed point के लाता है यह ओपर है यहां से मैं देख रहा हूँ दूनों charges को तो यही मेरी frame of references जो है वो इसी जगे पर है यह जो frame of reference है frame of reference के होती है जहां से मैं find out कर रहा हूँ कि मेरे जो दोनु charges है वो किस जगे पर है तो उनकी position with respect to a fixed point known as the observation point will give you the position vector so the position of q1 with respect to the observation point will give the position vector of q1 तो let us say यहां से यहां तक इसकी जो position vector है वो है r1 ठीक है बहुत simple सी बात है r1 और यह मैंने क्या लिया है यह क्या है यह vector है ओल्राइट ठीक है तो vector है तो इसकी direction यहां से यहां इसी तरीके से जो q2 है उसका position vector लेक्ट आस से इस r2 ठीक है यहां से यहां यहां से यहां अब इन दोनों के बीच की distance इन दोनों के बीच की distance जो हमने r बोली थी वो है अब कैसे measure करते हैं कैसे लिखते हैं अलग अलग जगे पर आपको अलग अलग चीज़े मिलेगी तो मैंने क्या follow किया है Q1 और Q2 ठीक है Q1 से Q2 की तरफ जो force लग रहा है याने Q2 के उपर जो Q1 force लगाएगा उसकी direction यह है अगर यह ripple से हुआ attractive हुआ तो उसकी direction यह हो जाएगी और रेट तो F21 F21 का क्या मतलब है F21 का मतलब है the force on 2 due to 1 the force on 2 due to 1 यह बार समझ आगे आपको F21 is the force on 2 due to 1 similarly दोनों लाइक चाज़ेज़े लेट उसे दोनों लाइक चाज़ेज़े so in that case F12 क्या बताएगा F12 बताएगा force on 1 due to 2 याने 2 जो force लगा रहा है 1 बर वो force क्या गया लाएगा F12 उसकी direction क्या है यहां से यहां इसकी direction क्या है यहां से यहां तो F21 is what F21 is force on 2 on Q2 due to Q1 इसी तरीके से F12 क्या है force on 1 due to Q2 यह बाद समझा लिए चलो तो यह F21 है तो मैं आप यह बता रहा था इनके बीच में जो distance होगा इन दोनों के बीच में जो displacement है इस displacement को मैं represent कर रहा हूँ R21 से कई books में यह R12 से लिखा होता है पर वो confusion create करता है तो आप क्या लोगे इसको आप इसको लीजिए R21 आप वैसे अगर आपको R12 समझ आप R12 लिए पर यह हमारे convention हमारे convenience के हिसाब से हम लोग इसको R21 ले तो R21 is what R21 is the distance between Q1 to Q2 तो इसको हम read कैसे कर देंगे R21 is the distance from 1 to 2 समझ आया R21 is the distance from 1 to 2 तो मैं इदर लिख देता हूँ R21 क्या है यह आपको क्या बता रहा है distance from between तो इसका magnitude क्या होगा it will tell you the distance between Q2 and Q1 इसी तरीके से R12 R12 क्या होगा R21 की direction क्या है R21 की direction यह लिए तो R12 क्या होगा R12 की direction क्या होगी इस तरफ होगी तो इसका मतलब यह हुआ कि और वो दोनों की distance सेम है यानि R12 का magnitude और R21 का magnitude दोनों सेम है R21 का magnitude क्या बताएगा यह distance इस वेक्टर का magnitude क्या बताएगा इन दोनों के बेच के distance इसी तरीके से यह इस direction में जाने वाले वेक्टर का magnitude क्या होगा वो भी distance बताएगा ओके यहां तक clear है पर यह दोनों वेक्टर्स opposite direction में है इसलिए वेक्टर की form में जब मैं लिखता हूँ तो R21 is equal to minus of R12 यह याद रहेगा minus sign क्या बता रहा है अब मैं वेक्टर्स की बात करहा हूँ यहां मैंने magnitude की बात करी थी R21 कौन सा वेक्टर है R21 is a vector from 1 to 2 R12 is a vector from 2 to 1 रइट तो दोनों वेक्टर्स opposite direction में act कर रहे हैं तो minus sign क्या represent कर रहे हैं कि R21 की direction जो है R12 की direction के opposite है और इन दोनों का magnitude same है तो यह मैंने suppose किया यह मैंने बन लिया अब मैं आ जाता हूँ vector form पे लिखने हैं तो सबसे पहले force क्या है एक vector है हना तो यह किसके एकवल है यह एकवल है k times k को आप 1 upon 4 by epsilon not भी लिख सकते हैं अगर vacuum में है so it is k times of product of q1 and q2 divided by अब मैंने magnitude रटा दिया उसका कारण में समझाँगा q1 q2 divided by इनके बीच की distance का square इनके बीच में distance अब मैंने अगर force किया f21 तो इदर लिख रहा हूँ मैं f21 तो इदर इस direction में force लग रहे हैं तो क्या लोगा मैं r21 लेओंगा यह बाद समझा रही क्या तो मैं यहां के लिखूं r21 तो f21 के लिए r21 का square अभी तक यह सिर्फ magnitude बता पा रहा है मुझे direction नहीं बता रहा तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा यहां एक unit vector लगाना पड़ेगा क्योंकि unit vector जो होता है वो किसी vector की direction बताता है अब unit vector क्या होता है suppose करो मेरे पास में एक unit vector है it is given by a cap तो unit vector is given by the vector divided by its magnitude कैसे होता है यह the unit vector is defined as the vector divided by its magnitude तो यह याद रखलो कि vector में से उसका magnitude को आप divide करके खतम कर दोगे तो पीछे तो direction नहीं बचेगी vector मतलब a quantity which is having both magnitude and direction तो यहां पर magnitude तो आ गया force का अब मुझे direction बतानी है तो मैं क्या लगा हूंगा unit vector unit vector किसका यहां से यहां तक जाने वाले vector का वह कितना है r21 तो यह जो मैंने r21 लिखा r21 अब इस vector का magnitude ले रहा हूं नीचे तो तो कि square of the distance है तो square of the distance है इसका magnitude और उपर क्या लिया मैंने unit vector यह बात समझ आ रहे हैं क्या यह मेरा vector notation है for force 21 वापस समझें इसको f21 is what f21 आपका force है कहां से कहा तक force on q2 due to the point charge q1 q2 पे लगने वाला due to q1 तो r21 क्या है r21 is the vector from 1 to 2 ठीक है यहां पर हम देखें this force is equal to q1 q2 upon magnitude r21 square r21 का vector r21 का unit vector तो unit vector यूनिट वेक्टर क्या होता है direction बता रहे direction क्या इस फोर्स की यह direction है तो मैंने यहां unit vector लिए यह वाला समझा है आपको इसी तरीके से अगर मुझे f12 find out करना होता f12 तो f12 कितना होगा f12 होगा equal to k times q1 q2 का multiplication q1 q2 का multiplication divided by को है उनके बीच की distance या तो यह लिखो यह लिखो यहां 1 2 है तो मैं क्या लिख दे रहा हूं r12 okay r12 का square then आगे क्या करोगे magnitude का square okay then इस direction में लग रहा है तो unit vector भी कौन से vector करूंगा r12 का cap मालुम पढ़ गया मेरे पास में सीधी सी चीज है जब यहां f21 आएगा तो यहां r21 r21 का magnitude का square जब यहां 1 2 आएगा तो यहां r12 unit vector r12 का square दोनों forces मैंने define कर लिए तो यह क्या है यह forces है कूलंग्स लॉग का vector form है किस form में है यह vector form में गीवन है अब इससे कुछ inferences हम लोग निकाल सकते हैं तो इदर देखिए तो मैं एक बार आप यह diagram देख लो अब मैं इसको रप कर रहा हूं ओके यह आप लोगों ने लिख लिया होगा तो अब मैं इसको रप कर रहा हूं और फिर हम वापस लिखते हैं चीक है F21 which was the force on 2 due to 1 it is equal to K जहां K क्या है K is equal to 1 upon 4 pi Epsilon अगर vacuum हो तो Epsilon not Epsilon क्या है Permittivity तो K is given by 1 upon 4 pi Epsilon into Q1 Q2 upon R21 के magnitude क्यूद का स्क्वेर और कांसा unit vector R21 का unit vector similarly F12 is given by K times Q1 Q2 upon R12 R12 and R12 right यह दों लिखती है अच्छा आपके डाइग्राम में आपने देखा है मेरे पास में डाइग्राम क्या था यह है R1 यह है R2 और इनके बीच में डिस्टेंस लग लिए तो R21 अब यह एरो यू है ट्राइंगल लॉग क्या कहता है ट्राइंगल लॉग यह कहता है कि अगर इनकी direction same है तो यह मेरे पास में यह वाली direction किसकी थी R21 की तो R21 किसके equal है R21 है equal to R2 minus R1 किसके equal है R2 minus R1 यह ट्राइंगल लॉग है समझा रहा है क्या इनकी direction same है तो यह किसके equal होगा ट्राइंगल लॉग क्या कह रहा था ट्राइंगल लॉग यह कह रहा था कि अगर कोई 2 sides हैं यह taken together in the same direction दीखें एकी clockwise clockwise direction में लिया है मैंने तो A B और यह कोई C vector है जो कि opposite direction में है तो C vector किसके equal है इन दोनों के sum से A plus B यह मेरा ट्राइंगल लॉग है तो A किसके equal होगा या B किसके equal होगा B equal होगा C minus A यह आप लोगों ने पढ़ावाए तो वही चीज़ हमने यहां किया R1 और R21 यह दोनों clockwise direction में है R2 जो है वह anti-clockwise direction में है So R2 is equal to R1 plus R21 तो R21 is equal to R2 minus R1 समझा है? तो इसी के basis पर इस form को मैं कैसे लिख सकता हूँ? इस form को मैं लिख सकता हूँ अभी find out किया R21 is equal to R2 minus R1 and R12 is equal to R1 minus R2 तो इनकी जगे पर मैं replace कर दूँ तो इनको replace किया तो मेरे पास क्या है? के Q1 Q2 R21 की जगे पर मैं क्या लिखूँ? R21 R2 minus R1 जो vector है R2 minus R1 यह vector है इसका unit vector है इस पूरे vector का unit vector है तो इसको आप as it is भी रहन दीजे यहाँ पर R21 divided by R21 की जगे पर मैंने लिख दिया R2 minus R1 के magnitude का R21 की जगे के लिखा? R2 minus R1 Similarly, this can be written as K times Q1 Q2 R12 gap divided by R1 minus R2 का square यह दो तरीके से हम लिख सकते हैं तो यह simple तरीका है आप यह लिखो चाहे इस तरीके से लिखो दोनों valid है Okay, next इसको और अब कर रहा हूं मैं 1 minute के लिए अब देखो हमें यह पता था कि R21 जो है It is equal to R2 minus R1 और 21 cap should be equal to R21 vector divided by R21 vector का magnitude तो R21 की जगे पर मैं लिख सकता हूं R21 किसकी इकवल है R2 minus R1 divided by magnitude of R2 minus R1 तो यह वाली value मैं इस पर substitute करूं R21 की जगे पर मैं यह value value substitute कर रहा हूं इसमें substitute कर रहा हूं तो मेरे पास में क्या आएगा F21 is equal to K times of Q1 Q2 R21 की जगे क्या लिख सकता हूं Vector R2 minus R1 divided by R2 minus R1 magnitude का square already है multiply by वापस इस से करोंगा तो क्या हो जाएगा This multiply this is what Q So R2 minus R1 R1 का square और यह नीचे एक बार और है R2 minus R1 तो इन दोनों को multiply किया तो मेरे पास में क्या आगया F21 F21 is equal to K times of Q1 Q2 R2 minus R1 divided by R2 minus R1 multiply होगा Q तो यह मेरा एक तरीका लिखने का तो इसी तरीके से F12 भी मैं लिख सकता हूँ ओके तो यह एक पुरा है आप लोगों ने लिख लिया होगा मैं इसको रब कर रहा हूँ तो आप हम इदर लिख लेते हैं F21 is equal to K times Q1 Q2 divided by R21 K magnitude का square into R21 cap जो भी हमने दिखा is equal to KQ1 Q2 R2 minus R1 divided by R2 vector minus R1 vector का q ओके similarly F12 लिख सकता हूँ मैं K times of Q1 Q2 divided by R12 square R12 cap equals to K times Q1 Q2 upon R1 minus R2 whole cube into R1 minus R2 R2 तो यह है मेरा कूलम्स law का vector representation right यह है मेरा कूलम्स law का vector representation अब इससे कुछ inferences point number 1 तो यह लिख लिए आप लोगों ने अब मैं इसको रप कर रहा हूँ और देखिया तो अब मैं क्या inferences find out कर सकता हूँ तो पहला point okay first point inference number 1 F21 is given by K times Q1 Q2 R21 माल लिजिए Q1 मेरा positive है और Q2 मेरा negative है Q1 positive and Q2 is negative तो जब Q1 positive है Q2 negative है इसका मतलब Q1 into Q2 करूँगा तो positive और negative को multiply करूँगा तो वह भी क्या आएगा negative तो वह value क्या आएगी negative negative मतलब less than 0 तो फिर इसको मैं बोल सकता हूँ Q1 Q2 is less than 0 तो तो इफ Q1 is positive Q2 is negative याने मैं क्या बता रहा हूँ when the charges are unlike कैसे charges है charges are unlike जब अनलाइक जब अनलाइक चार्जेज होते हैं Q1 Q2 is less than 0 उस केस में Q1 Q2 is less than 0 याने यह क्या है negative यह value क्या आगई तो negative का मतलब क्या आया कि F21 is equal to sum minus आप क्या करते रहो negative value आई minus of जो भी value आ रही है कुछ भी answer आया into R21 negative value आई और R21 अब यह minus R21 का क्या मतलब है minus R21 का मतलब है जो direction आपकी इस direction में R21 की direction क्या थी यह तो R21 की direction अगर यह है तो minus R21 की direction क्या होगी opposite minus R21 की direction क्या है opposite इसका मतलब यह charges कैसे है कंशे बन यह opposite कब होगी जब यह आपका positive है यह यह negative यह positive है यह negative है यह positive है जोने the charges रहा है opposite charges है जो बीरे पास में Q1 positive या Q2 negative है याने मेरे पास में कैसे charges है Unlike charges है Unlike charges के cases में force कैसा है negative आया force negative का मतलब है force कैसा है attractive है similarly जब Q1 and Q2 ये like charges है जब ये like charges है तो मेरे पास Q1 Q2 की value कैसे आएगी दोनों positive होंगे या दोनों negative होंगे तो Q1 और multiplied by Q2 कैसा होगा positive positive का मतलब है greater than 0 तो जब Q1 and Q2 is greater than 0 उस case में मेरा force कैसा है positive आएगा force positive का मतलब है force कैसा है force is repulsive force कैसा होगा तो inference number 1 मालूम पढ़ गया whenever Q1 and Q2 is less than 0 that means they are the charges are unlike charges force is attractive whenever Q1 Q2 is greater than 0 that means the charges are like charges in that case the force will be also positive and it will be repulsive inference number 2 the inference 2 is that Newton's third law is followed Newton's third law is valid कैसे देखो F21 is given by this and F12 is given by K times Q1 Q2 divided by R12 magnitude square into R12 cap but R12 cap we have already seen that R12 is equal to minus of R21 ये ये यूनिट वेक्टर किसके इक्वल है minus of R21 के तो इसको मैं replace करूँ तो मेरे पास मैं आती है value K times Q1 Q2 upon R12 square into इसकी जगे पर कहा लिखतू R21 cap यहां क्या जाएगा minus because R12 is equal to minus of R21 तो ये आ गया so from this let us say it is 2 और ये कितना है मेरा 1 so 1 और 2 से compare करूँ तो मुझे कैं मिलते हैं दोनों दोनों में बस A की difference है minus sign का क्योंकि R12 का magnitude और R21 का magnitude तो दोनों सेम है दोनों A की distance बता रहे हैं तो मेरे पास मैं F21 किसके इक्वल आ गया F21 is equal to minus of F21 minus of F12 so the Newton's third law जो ये बोलता है की दोनों forces F12 और F21 और F12 दोनों लग तो रहे हैं but they are equal and opposite so F21 is equal to minus of F12 तो Newton's third law is valid so guys we have seen Coulomb's law Coulomb's law का vector notation भी हमने देख लिया next class में हम लोग इसके आगे के lectures में कुछ नुमेरिकल देखेंगे thank you में लोग लोगिये ये Preet